नमस्कार दोस्तों, मैं उमाशंकर, आप देख रहे हैं US tech चैनल। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक एमआई का फ़ोन है और ये एमआई का फ़ोन है, इसमें प्रॉब्लम आपको दिखा सकते हैं कि नो सर्विस यानी कि नेटवर्क की इसमें प्रॉब्लम है और कोई भी नेटवर्क शो नहीं कर रहा है और इसमें जियो की सिम पड़ी हुई है लेकिन कोई भी नेटवर्क नहीं आ रहा, नो सर्विस। और यहाँ पे भी कोई भी टावर जो है नेटवर्क देखने को नहीं मिल रहा है। आप देख सकते हैं कि दोनों साइड कोई भी नेटवर्क नहीं आ रहा है। तो दोस्तों बने रहें वीडियो के साथ और वीडियो में हम आपको यही नो सर्विस की प्रॉब्लम को जो है सॉल्यूशन करके दिखाएंगे। तो देख सकते हैं एंड्रॉयड मोबाइल है एमआई का। तो चलिए सिम को बाहर निकाल देते हैं, मोबाइल को ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप कि हमने मोबाइल को ओपन कर लिया है, सिम को बाहर निकाल दिया है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जहाँ पे नेटवर्क आईसी लगी होती है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो वायर लगा दिए गए हैं। जो कोई टेक्नीशियन होगा उसके द्वारा ये दो वायर लगाए गए हैं। और देखिएगा इस तरीके से दो वायर लगे हुए हैं और यहाँ पे आए हुए हैं। तो आपको जूम करके दिखा देते हैं कि इस तरीके से ये देखिए, तो पूरा मोबाइल जो है इसके कंपोनेंट वगैरह भी कुछ निकले हुए लग रहे हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें, देखते हैं क्या इस मोबाइल की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। तो चलिए स्क्रू पहले खोल लेते हैं इसके और इस डिब्बी को बाहर निकाल देते हैं। तो इस तरीके से हमने स्क्रू इसके खोल दिए हैं और स्क्रू खोलने के बाद देखेंगे आप कि किस तरीके से इसमें ये वायर लगा हुआ है। किसी नए टेक्नीशियन ने इसको रिपेयर किया है, जिसकी वजह से इस मोबाइल की जो है दुर्दशा हो चुकी है। और देखेंगे कितने मोटे-मोटे दो वायर लगाए हुए हैं, दोनों अलग-अलग जगह पर लगे हुए हैं। तो इन वायरों के लिए दोस्तों सबसे पहले हमको करना क्या होगा कि हम पहले तो ये समझ में नहीं आ रहा किस तरीके से लगे हुए हैं, तो पहले हम इन वायरों को जो है यहाँ से बाहर निकालेंगे, इसके बाद दे, देख पाएंगे और समझ पाएंगे किस तरीके से ये सही होगा। तो ये दो वायर जो लगे हुए हैं इनको जो है हमको पहले बाहर निकालना पड़ेगा, इसके बाद मोबाइल की कंडीशन का कुछ पता चल सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम इन वायरों को बाहर निकालेंगे, लेकिन उसके पहले हम आपको बता देते हैं यहाँ पे एक पत्ती लगी होती है जिसके अंदर ये आईसी वगैरह होती है, वो भी निकाली गई है। तो यहाँ पे कंपोनेंट भी एक मिस लग रहा है हमको, तो ये कंपोनेंट जो मिस है उसकी डिटेल बाद में बताएंगे। फ़िलहाल में अभी ये दो वायर जो लगे लगे हुए हैं इनको बाहर कर देते हैं। तो चलिए अभी थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगा लेते हैं और पेस्ट लगाने के बाद सोल्डरिंग आयरन से ये दोनों वायरों को बाहर निकाल देंगे। तो चारों साइड हमने हमने सोल्ड पेस्ट लगा दिया है और सोल्डरिंग आयरन से इन दोनों वायरों को बाहर निकाल देते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमने दोनों वायरों को बाहर निकाल दिया है और बाहर निकालने के बाद अभी हम करेंगे क्या कि सोल्डरिंग आयरन से इन दोनों जगह को थोड़ा सा क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद हम आपको बताएंगे किस तरीके से हमें इस प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन करना है और किस तरीके से हम इसकी जंपरिंग करेंगे जिससे हमारी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन हो जाए। क्योंकि ये जंपरिंग नहीं कर पाया है, जो भी टेक्नीशियन ने इसको रिपेयर किया है ना ही जंपरिंग सही से कर पाया है और ना ही वो नेटवर्क की प्रॉब्लम को रिपेयर करने में सक्षम है। इसकी वजह से ही ये प्रॉब्लम जो है क्रिएट हुई है। तो चलिए थोड़ा सा यहाँ पे भी क्लीन कर देते हैं। क्लीन करने के बाद आपको जूम करके दिखा देते हैं कि इस तरीके से हमने यहाँ पे क्लीनिंग कर दी है। देखिएगा जूम करके हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये यहाँ पे एंटीना वायर का कनेक्टर था और एंटीना वायर के कनेक्टर के जस्ट बगल में आप देख रहे हैं। <clears throat> तो चलिए पहले क्लीनिंग कर लेते हैं, थोड़ा सा गंदा लग रहा है। तो आप पीसीबी क्लीनर से इसको क्लीन कर सकते हैं। अगर आपके पास पीसीबी क्लीनर नहीं है तो आप पेट्रोल का यूज कर सकते हैं, उससे भी क्लीनिंग हो जाती है। तो देख सकते हैं हम कि इसको क्लीन कर देते हैं दोनों साइड और इसके बाद हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप इसमें जंपर लगा के प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन कर सकते हैं और किस तरीके से हमको करना पड़ेगा। तो ये जो कनेक्टर है थोड़ा दोस्तों ये हमको डिस्टर्ब लग रहा है, तो अगर ये डिस्टर्ब लग रहा है तो इसको हमको बाहर निकाल ही देना है पूरा। इसमें रहेगा तो हो सकता है कि इसका जो शॉर्टिंग हो जाए कहीं तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। तो इस तरीके से हमने बाहर निकाल दिया है और अभी आपको बताएंगे कि किस तरीके से हम इस प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन कर पाएंगे। तो थोड़ा ये नेटवर्क आईसी जो है वहाँ पे थोड़ा सा आपको समझाने का प्रयास करते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि किस तरीके से हम इस मोबाइल को रिपेयर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये ब्लैक कलर की जो बड़ी वाली ये नेटवर्क आईसी लगी हुई है और ये नेटवर्क आईसी जो लगी हुई है इसके बीच में एक पॉइंट है और यहाँ से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ये कंपोनेंट लगा होता है। तो ये वाली लाइन जो है ये देख सकते हैं आप, यहाँ से यहाँ पे अंदर आईसी में गई हुई है। तो एक ही लाइन है, ये समझ लीजिए। तो ये लाइन के अगर बीच में कोई कंपोनेंट मिस नहीं है हमारा, ये लाइन जो है यहाँ पे से जंपर लगाएंगे आप तो यहाँ पे भी लगा सकते हैं और यहाँ से डायरेक्ट आपको यहाँ पे जंपर लगाना है, ठीक है। तो चलिए अभी हम आपको बता देते हैं कि जंपर कौन सा लेना है। तो ये हमारे पास एक हेडफोन पड़ा हुआ है ख़राब, तो उस, उसको हमने निकाल के इसमें से ये वायर जो है निकाल लिया है। तो ये वायर जो है फ्लेक्सिबल होता है तो मुड़ सकता है, कहीं भी मोड़ सकते हैं आप। तो इस वजह से ये वायर जो है बेटर होता है, इस वजह से हम इसी वायर को जो है जंपरिंग करने में यूज करने वाले हैं।
तो चलिए इस वायर को कट कर लेते हैं और कट करने के बाद कहाँ पे जंपर लगाना है वो भी बताएंगे और किस तरीके से लगाना है वो भी बताएंगे। तो फ़िलहाल में जो भी हमने आपको बताया वो आपने समझ लिया होगा। और उसकी जगह पे दोस्तों हम यहाँ पे एक वायर जोड़ रहे हैं और यहाँ पे क्यों जोड़ रहे हैं ये भी आपको लास्ट में बता दिया जाएगा। और यहाँ से हमको कहाँ पे जंपर लगाना है वो भी हम आपको लास्ट में बता देंगे और वीडियो में अंत तक बने रहें। तो अभी थोड़ी सी सोल्डिंग कर लेते हैं इसकी। तो चलिए अभी हम एक जंपर यहाँ पे लगा देते हैं और यहाँ से हमको कहाँ पे जंपर लगाना है वो आप समझेंगे। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन हो पाता है कि नहीं। अगर हमारी नेटवर्क आईसी ये बिल्कुल प्रॉपर है, सही है, तो दोस्तों इस वीडियो में हमारी प्रॉब्लम जो है सौ परसेंट सॉल्व होने वाली है। तो देख सकते हैं हमने एक जंपर जो है यहाँ पे लगा दिया है, आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे हमने जंपर लगा दिया है। और दूसरा जंपर आपको यहाँ पे लगाना चाहिए, या आप यहाँ पे भी यहाँ पे भी लगा सकते हैं जहाँ पे नेटवर्क आता है, लेकिन हम यहाँ की जगह पे इस जगह पे लगा देते हैं जहाँ पे हमने एक के एंटीना कनेक्टर को निकाल दिया है, उस जगह पे हमने ये एक जंपर ये लगा दिया है। तो देख सकते हैं थोड़ा सा जूम करके दिखाया था हमने, तो क्लीनिंग कर देते हैं पहले। तो देख सकते हैं कि हमारा जो जंपर जो है परफेक्टली लग चुका है और थोड़ा आपस में शॉर्ट होने के जो चांस थे उसको क्लीन कर देते हैं ब्लेड की मदद से, सही हो जाएगा। तो ये आ, आपको याद रखना है कि ये आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए, अलग-अलग होना चाहिए। तो ये देख सकते हैं कि बिल्कुल अलग-अलग साफ सब समझ में आ रहे हैं और ये हमने जंपर लगा दिए हैं। तो जो पहले बताया था उसके विपरीत दिशा में हमने जंपर लगाए हैं। आपको समझना है कि इसकी लाइन कहाँ है। तो देख सकते हैं यहाँ से बीप की वॉइस मिल रही है यहाँ पे, और यहाँ पे हमने जंपर लगाने के लिए बोला था, यहाँ पे भी बीप की वॉइस मिल रही थी, तो यानी कि हमारी सप्लाई सेम है। तो अभी हम आपको ये भी बताएंगे कि किस तरीके से हम प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन कर पा रहे हैं अगर इसकी नेटवर्क आईसी है। तो चलिए एक बार फिर से मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं। एक साइड हमने बीप की वॉइस देख ली है, दूसरी साइड भी देख लेते हैं। तो इस साइड भी बीप की वॉइस जो है मिल मिल रही है, यानी कि हमारी दूसरी साइड भी सही है और इस साइड भी सही है। तो दोनों साइड हमको बीप की वॉइस मिल रही है। तो दोस्तों अगर हमारी नेटवर्क आईसी सही है तो हमारी नेटवर्क की प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन डेफिनेटली हो जाना चाहिए। तो चलिए अभी सिम लगा के इसमें देख लेते हैं कि क्या हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ है कि नहीं। तो चलिए हमने सिम को लगा दिया है और मोबाइल को कर लेते हैं ऑन।
तो देखिए दोस्तों, मोबाइल हमारा ऑन हो चुका है, थोड़ा सा वेट होगा और वेट होने के बाद अभी देखेंगे कि नेटवर्क की प्रॉब्लम दूर दूर हुई कि नहीं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि हमारी नेटवर्क की प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन हो गया है, जियो फोर जी लिख के आ गया है और नेटवर्क थोड़ा सा कम आ रहे हैं। तो नीचे इसकी चिमटी लगा के देख लेते हैं कि क्या हमारे नेटवर्क जो है बूस्ट होते हैं कि नहीं, यानी कि बढ़ते हैं कि नहीं। तो नीचे हम दोस्तों चिमटी लगा रहे हैं, तो देख सकते हैं कि जैसे हमने नीचे चिमटी लगाई वहाँ पे तो ये नेटवर्क बिल्कुल फुली आ चुके हैं। तो आपको चिमटी लगाने की ज़रूरत नहीं है, मोबाइल जैसे ही आप पैक करेंगे आपकी जो है प्रॉब्लम को जो है सॉल्यूशन सौ परसेंट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक जंपर लगाया है इसी लाइन में, आप यहाँ पे भी लगा सकते थे और यहाँ से यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे हमने जंपर मारा है, आप वहाँ से डायरेक्ट यहाँ भी लगा सकते थे, लेकिन जो बीच में कंपोनेंट लगे हुए हैं हम ये सोच रहे थे कि इनको बाईपास ना करना पड़े, तो हमने उनको नहीं किया है। आप चाहते तो यहाँ भी लगा सकते हैं, तब भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बिल्कुल हो जाता, लेकिन हमने वहाँ पे लगा के और इस तरीके से जंपर लगा लिए। आप कोई भी।